हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। हमारे समाज के अंतर्गत हमारी एक आधी आबादी से जुड़े हुए मुद्दे, यानी हम कह सकते हैं कि महिलाओं से जुड़े हुए मुद्दे बहुत लंबे समय से चर्चाओं में बने हुए हैं और ख़ास तौर से एक लंबा इतिहास रहा है जिसके बाद धीरे-धीरे करते हुए उनको समाज की मुख्य धारा से जोड़ने की बात सामने आई और अब उनके अधिकारों को लेकर के कई सारे विषय सामने आ चुके हैं। इन्हीं अधिकारों को ध्यान में रखते हुए एक और मुद्दा जो काफ़ी लंबे समय से चर्चा में है, उस पर एक बार फिर से जांच किए जाने और सवाल किए जाने की बात हो रही है। यह विषय है महिलाओं से जुड़े हुए जो विवाह की उम्र है वह क्या होनी चाहिए और अलग-अलग कानूनों में उसकी अलग-अलग व्याख्या देखने को जो मिलती है। इस तरह से कई सारे ऐसे पर्सनल लॉज हो सकते हैं अलग-अलग धर्मों के जो कुछ अलग व्याख्या करते हैं और जो हमारे संविधान के अंतर्गत कुछ कानूनों को सरकारों ने बनाया है उनके अंतर्गत व्याख्या कुछ और दिखती है। तो ऐसे ही कुछ सवाल सुप्रीम कोर्ट के पास आए हैं जिन पर आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे। विषय है पर्सनल कानूनों में क्या हो महिलाओं के विवाह की उम्र, तो इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, किस तरह से इसकी जांच फिर से सवालों के घेरे में आई है, क्या यह पूरी तरह से विषय है जिसमें हमको कुछ बिंदुओं को समझना चाहिए, क्योंकि यह विषय अपने आप में इसके पक्ष और विपक्ष दोनों ही बातों की मांग करता है और दोनों ही दलीलें अपने आप में ठीक दिखाई पड़ती हैं। तो न्यूज़ है, why is the Supreme Court examining marriage laws for minors. तो ऐसे लोग जो कि नाबालिग हैं उनके लिए विवाह की उम्र पर सुप्रीम कोर्ट क्यों चर्चा कर रहा है, इसको देख लेंगे। इसके बाद बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट आखिरकार किस विषय में बात कर रहा है, क्या देखना चाह रहा है, भारत में विवाह से संबंधित जो कानून है कौन-कौन से हैं, किस कानून में क्या बात कही गई है, अधिक बाल विवाह किन राज्यों में हो रहे हैं, क्या आंकड़ा बताता है, कम उम्र में जो शादी की बात आती है उससे क्या प्रभाव हो सकता है स्वास्थ्य का, आर्थिक स्तर पर, उनके शिक्षा के स्तर पर। इसके बाद असम सरकार ने हाल ही में निर्णय लिया है, उसको भी जानेंगे, एक निष्कर्ष देखेंगे और एक सवाल जो कि मेंस के स्तर पर आपसे पूछा जा सकता है। यह विषय जीएस पेपर टू के अंतर्गत शामिल है। सामाजिक न्याय, स्वास्थ्य और महिलाओं से संबंधित जो संवेदनशील मुद्दे हैं उनको लेकर के बात करता है। तो शुरू करें, चर्चा क्यों की गई है, क्योंकि कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट ने घोषणा की है कि वे पंद्रह वर्ष से कम उम्र की जो नाबालिग लड़कियां हैं उनसे जुड़े हुए जो कस्टम या पर्सनल लॉज हैं वो उनकी शादी की उम्र किस तरह से निर्धारित करते हैं या उन कानूनों के आधार पर, इन पर्सनल लॉज के आधार पर किस तरह से जो पंद्रह वर्ष या उससे कम उम्र की लड़कियां हैं उनका विवाह तय कर दिया जाता है। तो इसकी जांच की जाएगी कि क्या यह जो विषय है ये जो शादी वाली बात है ये अपने आप में सही है या फिर नहीं है। दूसरी बात, अगर हम इनको अन्य कानूनों में देखेंगे तो यह जो विषय है इसके अंतर्गत अपराध माना गया है, वहां पर पंद्रह वर्ष से अधिक उम्र में विवाह करना लीगल है। तो शादी की कानूनी उम्र को देखें, महिलाओं के लिए अट्ठारह वर्ष अभी के समय में तय है, पुरुषों के लिए इक्कीस वर्ष तय है। इसके आधार पर इससे कम उम्र में विवाह होने पर उसको बाल विवाह माना जाता है, जो कि एक अपराध है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में एक निर्णय दिया था, उस पर भी चर्चा की गई है। इस निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि 18 वर्ष से कम उम्र की पत्नी के साथ संबंध बनाना भी Rape की कैटेगरी में आएगा। अब Rape से संबंधित जो IPC की धारा है वो क्या कहती है, IPC 375, इसमें इसके प्रावधानों को स्पष्ट रूप से बताया गया है कि किन गतिविधियों को इस श्रेणी में शामिल किया जाएगा, कौन-कौन से एक्ट शामिल होंगे और कितने उम्र से कितने उम्र के लोग इस तरह में इस प्रक्रिया में जुड़ सकते हैं। लेकिन इसमें एक अपवाद है जो कि एक्सेप्शन टू के रूप में इसमें शामिल किया गया है। इसमें क्या कहा है कि सेक्सुअल इंटरकोर्स और sexual act by a man with his own wife, the wife not being under 15 years of age is not rape. यानी ऐसा व्यक्ति अपनी पत्नी के साथ अगर किसी तरह के शारीरिक संबंध बनाता है तो वह Rape की कैटेगरी में नहीं आएगा, बशर्ते उसकी पत्नी 15 वर्ष से कम उम्र की नहीं होनी चाहिए। जबकि अन्य कानून इसको 18 वर्ष के लिए तय करते हैं। तो एक यहाँ पर हमें विभेद दिखाई देता है बड़ा ही कि एक कानून इस तरह से बात कर रहा है और दूसरी धारा इसको इस तरीके से प्रस्तावित कर रही है। तो हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने दोनों ही बातों पर चर्चा की थी और अब जांच की बात भी कही है। तो सुप्रीम कोर्ट क्या देख रहा है, पहली बात कि पर्सनल लॉस के तहत जो 15 वर्ष या कम उम्र की लड़कियों के विवाह की स्थिति है वो किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, उसकी जांच होगी। दूसरी बात, इसके पहले पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने एक निर्णय दिया है, उस निर्णय को लेकर के भी एक याचिका सुप्रीम कोर्ट के पास आई है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, इसे NCPCR कहा गया है, इन्होंने एक याचिका दायर की थी। तो जो निर्णय था पहले उसको देख लें, फिर आगे बात करें। तो इन्होंने निर्णय दिया था कि एक लड़की POCSO अधिनियम 2012 के प्रावधानों के बावजूद अगर प्यूबर्टी या 15 वर्ष और अधिक आयु प्राप्त कर लेती है तो Muslim Personal Laws के मुताबिक वह विवाह कर सकती है। अब इस बात को लेकर के भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने एक औपचारिक नोटिस जारी किया है और उन्होंने कहा है कि हाईकोर्ट का यह जो निर्णय है अपने आप में जो अन्य अदालतें हैं उनके लिए अच्छा नहीं होगा और एक न्यायिक मिसाल कायम नहीं करेगा। ऐसे में हमें फिर से इस बात को देखना चाहिए। इसके अलावा NCPCR ने यह भी कहा कि 14 और 15 वर्ष की उम्र की जो लड़कियां हैं उनकी शादी POCSO अधिनियम और IPC के कुछ प्रावधानों के तहत अपराध है। ऐसे में ये दोनों बातें कैसे एक साथ चल सकती हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। तो व्यक्तिगत कानून और रिवाजों की जो दलील की बात की गई है इस फैसले में, उसके खिलाफ उन्होंने ये याचिका दायर की थी और ये कहा था कि ऐसे व्यक्तिगत कानून हमारे द्वारा जो संसद है उसके द्वारा लाए गए कानूनों से ऊपर क्या हो सकते हैं या होने चाहिए, यह एक प्रश्न है।
इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि POCSO अधिनियम और IPC के तहत सहमति की उम्र कम की जाए, इसको लेकर के संसद से भी अपील की थी। हालांकि संसद ने अभी तक इसको लेकर के किसी तरह का जवाब नहीं दिया है, संसद या कहें सरकार ने। तो 18 साल अभी के लिए निर्धारित है। तो इनका कहना है कि 18 साल जो निर्धारित है तो इससे कम उम्र के जो भी किशोर हैं अगर वो सहमति से भी साथ में आना चाहते हैं तो वो भी अपराध की श्रेणी में आ जाता है। इन गतिविधियों को आपराधिक करार देना होता है। तो इसको लेकर के एक अलग डिबेट है। इसलिए शुरू में हमने चर्चा की इस विषय को लेकर के दो अलग अलग तरह के पक्ष हैं। एक पक्ष है जहां पर विवाह की उम्र बढ़ाए जाने की बात की गई है, दूसरा पक्ष है जो इसको कहता है कि विवाह की उम्र हमें लड़कों की भी कम करके लड़कियों के बराबर कर देनी चाहिए। तो बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021 में एक लाया गया था, जहां पर महिलाओं की विवाह की जो न्यूनतम आयु अभी 18 वर्ष है इसको बढ़ाए जाने की बात कही गई थी। इसको कहा था कि 21 वर्ष अब हमें कर देना चाहिए, क्योंकि बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 का है जो 18 वर्ष आयु तय करता है। इसमें संशोधन किए जाने के लिए फिर इसको लाया गया था। इस पर हमने पहले कई बार चर्चा भी की है। तो संसद की स्थायी समिति के पास इसको भेज दिया गया आगे के विचार विमर्श के लिए कि कितना सही है या क्या है। हालांकि अभी तक उनकी रिपोर्ट नहीं आई है, उन्होंने इसको लगभग 3 बार अतिरिक्त समय वो ले चुके हैं कि इसको आगे बढ़ाना है। ठीक, तो अंतिम जो था वो 2022 में ही लिया गया था। अब राष्ट्रीय महिला आयोग ने भी इस विषय पर अपनी चर्चा की और सुप्रीम कोर्ट के पास एक याचिका दायर की। उन्होंने भी कहा कि मुस्लिम महिलाओं की जो विवाह की उम्र है वो अपने आप में सही नहीं है, और इनका भी एक यही कहना था कि जो पर्सनल लॉज हैं वो POCSO एक्ट और अन्य कानूनों के जो वैधानिक प्रावधान हैं क्या उनसे ऊपर होंगे या क्या उनको ओवरराइड कर सकते हैं, ये प्रश्न पूछा गया है। अब इन सभी मामलों को शामिल करते हुए फिर सुप्रीम कोर्ट अब जांच करने की बात करता है। तो भारत में और कौन-कौन से कानून हैं, इसमें अगर देखें भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम 1872 का है, पारसी विवाह और तलाक अधिनियम 1936, स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 और Hindu Marriage Act 1955। ये सभी कानून अगर अलग-अलग धर्मों के हिसाब से भी देख लिया जाए तो कहते हैं कि पुरुष विवाह की जो न्यूनतम आयु है वो 21 साल होगी और महिलाओं के लिए 18 साल। अब यहाँ पर स्पेशल मैरिज एक्ट के बारे में आप लोग कुछ चीज़ें पहले पढ़ चुके होंगे। यह कानून अलग-अलग धर्मों के लोगों को भी विवाह करने की अनुमति देता है। इसी को कानूनी एक प्रक्रिया जो है वो मानी जाती है। बाकी के विवाह फिर अलग-अलग धर्मों के हिसाब से लोग करा सकते हैं। अब मुस्लिम जो पर्सनल लॉज हैं वो कहते हैं कि प्यूबर्टी की उम्र में या फिर लगभग 15 वर्ष की उम्र में विवाह किया जा सकता है। ये अपने आप में ठीक नहीं है क्योंकि इस उम्र को नाबालिग माना गया है। अन्य अगर हम धर्मों के उससे चर्चा करें तो अधिक बाल विवाह कहाँ कहाँ हो रहे हैं इसको भी समझें। तो जून 2017 में भारत में बाल विवाह का जब विश्लेषण किया गया तो इसमें यंग लाइफ इंडिया और NCPCR ने मिलकर के ये सर्वे किया, जहां पता चला कि 13 राज्य ऐसे हैं जिनके 70 जिले बहुत ज़्यादा बाल विवाह में आगे हैं। तेरह राज्यों का ज़िक्र है, उनके सत्तर ज़िले। तो असम, बिहार, गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल इसमें शामिल हैं, जहाँ पर झारखंड को इससे संबंधित जो भी विवाह हैं, बहुत ज़्यादा जो बाल विवाह होते हैं इसके रूप में देखा गया है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में भी इस तरह के मामले बहुत ज़्यादा हैं। तो झारखंड का अगर एक सर्वे देखें हम, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो पांचवा हुआ है 2021 का, वो बताता है कि बत्तीस दशमलव दो फ़ीसद जो महिलाएँ हैं उनकी शादी 18 वर्ष की उम्र से पहले कर दी गई थी। अगर हम इसको 2016 में हुए नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर से कंपेयर करें, इसकी तुलना करें, तो यहाँ पर हमें आंकड़ा दिखाई देता है कि सैंतीस दशमलव नौ फ़ीसद था, यानी अब झारखंड में जो इस तरह के आंकड़े हैं उसमें थोड़ी गिरावट आई है। पश्चिम बंगाल में देखें तो जो पांचवा सर्वेक्षण है वो बताता है कि इकतालीस दशमलव छः फ़ीसद महिलाओं की शादी अठारह साल की उम्र से पहले हुई थी। लेकिन अगर आप इसका चौथा सर्वेक्षण देखेंगे तो ये भी आंकड़ा लगभग इतना ही था, यानी इनके अंतर्गत पश्चिम बंगाल में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं देखने को मिलती। मध्य प्रदेश में देखेंगे तो बाल विवाह में कमी दिखाई देती है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर में बत्तीस दशमलव चार फ़ीसद था, जो कि पाँच में आते आते तेईस दशमलव एक फ़ीसद हो गया। हालाँकि यहाँ पर शिशु मृत्यु दर काफ़ी उच्च देखी गई है, इकतालीस दशमलव तीन प्रति एक हज़ार जीवित जन्मों के अंतर्गत। कि इकतालीस दशमलव तीन प्रति एक हज़ार में जो जीवित बच्चे आते हैं उसमें इनकी मृत्यु हो जाती है। तो कम उम्र में शादी के क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं? अध्ययन बताता है कि वयस्क होने से पहले अगर शादी हो गई है महिलाओं की तो प्रजनन संबंधी जो विकल्प हैं उनकी कमी हो जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी महिला की शादी 18 वर्ष से पहले हो रही है तो प्रजनन के काल में उसके पास ज़्यादा विकल्प नहीं होते, ये समझ नहीं होती या फिर ये अधिकार भी कम होते हैं कि वो अपनी किसी बात को सामने रख सके। ऐसे में संभावना ये भी है कि वह 18 से पहले ही माँ भी बन जाए। ठीक, पहला। दूसरा, शिक्षा, स्वायत्तता और आजीविका की जो कमी है वो तो होती ही है, क्योंकि जल्दी शादी हो जाने के बाद फिर शिक्षा के अवसर भी कम हो जाते हैं, स्वायत्तता भी कम हो जाती है और आजीविका के मौके भी कम हो जाते हैं और भी कई तरह के अधिकार कम हो जाते हैं। तो 15 से 19 वर्ष का जो आयु समूह है उसमें लगभग उनसठ फीसद भारतीय लड़कियाँ एनीमिया से भी पीड़ित हैं। इसके अलावा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे अगर आप फोर को देखेंगे तो इस समय ये आंकड़ा चौवन फीसद था, जो कि अब उनसठ फीसद आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा खराब मातृ और शिशु स्वास्थ्य और पोषण की स्थिति भी बनती है, यानी कम उम्र में विवाह हो जाने के चलते अगर वह महिला माँ बनती है तो उसके स्वास्थ्य में भी दिक्कत आती है, प्लस जो जन्मा बच्चा है उसके स्वास्थ्य को भी दिक्कत होगी। इसके अलावा इसको शिक्षा से भी जोड़ करके देखा गया है। ऐसा सामने आया है कि अगर महिलाओं को दस वर्षों की भी शिक्षा मिल जाती है तो आने वाले समय में वे अपने बच्चों को लेकर के ज़्यादा स्वतंत्र होती हैं और ज़्यादा ठीक तरीके से चीज़ों को सोच पाती हैं। वो ये चाहती हैं कि वो लगभग एक ही बच्चा पैदा करें, जिससे कि आगे चलकर उसके शिक्षा और स्वास्थ्य पर वो अपने उपलब्ध संसाधनों को लगा पाएँ। लेकिन इसमें शिक्षा का बहुत ज़्यादा महत्व देखा गया है, ये भी सर्वेक्षण में पता चला था। अब बात करें कि असम सरकार का क्या निर्णय रहा, जिसको हम उदाहरण के रूप में यहाँ पर ले, ले रहे हैं। तो असम कैबिनेट ने घोषणा की है कि नाबालिग लड़कियों से शादी करने पर दो साल से लेकर आजीवन कारावास तक दिया जा सकता है। इससे संबंधित जो भी कानून है अलग अलग उनके आधार पर मामले दर्ज किए जा सकते हैं। और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव की रिपोर्ट बताती है कि असम में औसतन इकतीस दशमलव आठ फ़ीसद लड़कियों की शादी जो रिस्ट्रिक्टेड एज मानी गई है, यानी अठारह से कम, उसमें की जा रही है या की गई है, और ग्यारह दशमलव सात फ़ीसद वयस्कता से पहले ही माँ बनी है। अगर राष्ट्रीय औसत से इसकी आप तुलना करेंगे तो यहाँ पर दिखाई देता है तेईस दशमलव तीन फ़ीसद महिलाएँ ऐसी हैं जो कि प्रतिबंधित उम्र से पहले उनकी विवाह हुआ है और छः दशमलव आठ फ़ीसद ऐसी हैं जो कि वयस्कता से पहले माँ बनी है, यानी अठारह वर्ष की उम्र से पहले। तो निष्कर्ष के रूप में हमें दो बातें दिखाई देंगी। पहला विषय है कि विवाह की उम्र को बढ़ाने से जुड़े मुद्दे आते हैं, यानी लोग कहते हैं कि हमें विवाह की उम्र को महिलाओं के लिए बढ़ाना चाहिए। जैसा कि हमने शुरू में देखा कि 21 वर्ष किए जाने की बात भी की जा रही है। हालाँकि इसके अपने फ़ायदे हैं। इसके फ़ायदे क्या है कि उनको और अवसर मिलता है और मौके मिलते हैं। आपको तुलना इनमें ये करनी है कि कौन सा ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ज़्यादा अवसर हैं किसके किसके? शिक्षा के, स्वास्थ्य के और अधिकारों के। यह विषय कई चीज़ों से जुड़ता है। इसके अलावा आने वाले समय में जो उनके बच्चे होंगे, बच्चों को लेकर के जागरूकता, उनके पढ़ाई, उनके संसाधन, उनके खर्च, क्योंकि एक बच्चा ही आगे चल करके समाज के निर्माण में योगदान देने वाला है, जिसके विकास में माँ की महत्वपूर्ण भूमिका है। पहला ये एक अगर उम्र बढ़ती है। दूसरा ये है कि इस उम्र को कम किए जाने की बात की गई है। अगर हम विधि आयोग की एक रिपोर्ट को देखेंगे तो उन्होंने भी उस समय इसको लड़के और लड़कियों की उम्र को बराबर किए जाने की भी बात कही थी। इसका एक तर्क ये था कि लंबे समय तक अगर विवाह की उम्र को बढ़ा दिया जाता है तो माता पिता का एक तरीके से उनके ऊपर दबाव बढ़ता है, एक तरीके से उन पर पकड़ बढ़ती है कि वो अपने समय के हिसाब से, यानी अपने हिसाब से फिर उनके विवाह को कई बार ऐसा करते हैं कि विवाह वो अपने हिसाब से कराएँ, अपने पसंद के लड़के से कराएँ। तो कई बार इस एक्ट का दुरुपयोग भी इस तरह से देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर विवाह की उम्र बढ़ा दी गई तो इसका एक दुरुपयोग ये होगा कि फिर इससे कम उम्र में जो सहमति की उम्र है उसको लेकर के समस्या खड़ी हो जाएगी, जो आपराधिक मामले हैं वो बढ़ जाएँगे, क्योंकि सहमति की उम्र 18 वर्ष रखी गई है और विवाह की उम्र अगर 21 वर्ष की जाती है तो ऐसी दिक्कत आएगी। हालांकि इस प्रावधान में, इस टॉपिक में शुरू से हमने ये देखा कि 15 वर्ष वाला जो मुस्लिम लॉ, पर्सनल लॉ है, उसको लेकर के प्रश्न पूछे गए हैं कि इसके हिसाब से फिर क्या होना चाहिए। हालांकि Supreme Court इस पर निर्णय लेंगे आने वाले समय में, या जांच के बाद जो भी बात होगी हमें पता चलेगी। तो बाल विवाह को रोकना और कम करना एक उपयुक्त विकल्प हो सकता है। इसके लिए कई तरह के प्रयास करने होंगे, जैसे कि प्रजनन स्वास्थ्य और कानूनों के प्रावधानों पर जागरूकता और इसके लिए लक्षित हस्तक्षेप करने होंगे, और ऐसे प्रयास पहले भी किए गए हैं। तो इस ओवरऑल टॉपिक को आप इस हिसाब से खत्म करेंगे और प्रश्न की डिमांड के हिसाब से फिर आप इस उत्तर को फ्रेम करेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल के लिए प्रश्न ले लें, क्या अब समय आ गया है कि हमें महिला अधिकारों को ध्यान में रखते हुए समान नागरिक संहिता की तरफ बढ़ना चाहिए? Muslim Personal Laws के तहत महिलाओं के विवाह की उम्र के मुद्दों को ध्यान में रखते हुए चर्चा कीजिए। तो आज के टॉपिक में हमने समान नागरिक संहिता पर बात नहीं की है, आपने इसके पहले इसको क्लासेस में पढ़ा होगा, तो आपको थोड़ा सा उसे भी रिकॉल करना है। उसमें बेसिक चीज़ें यही हैं कि अलग-अलग कानून जो कि वसीयत और अन्य तरह की चीज़ों को निर्धारित करते हैं, अलग-अलग पर्सनल लॉज में अलग-अलग विषय हैं, तो उसको इससे आपको जोड़ देना है और फिर इसके बारे में चर्चा करनी है। तो 250 शब्दों में इसको आप फ्रेम कर सकते हैं। तो इसको एक बार फ्रेम करने का अभ्यास कीजिए, बताइए कमेंट में कि आपने इसको किस तरह से लिखा है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।